कॉंग्रेस विधायक दल की बैठक में विधायकों की आने का सिसला हुआ शुरू पूर्व सियम दिगविज़ सिंग भी पहुँचे अजे सिंग, राम निवास, रावत, राजियंद्र सिंग, ओमंग सिंगार, जैवर्दन सिंग भी पहुँचे विधायकों की पहुचने का सिसला लगातार जारी है चिंदवारा में होने की कारण कमलनात नहीं होंगे बैठक में शामिल मुखेमंद्री मोहन यादफ के पहले फैसले जिसमें लाउड स्पीकर पर बैन और खुले में मास विक्री प्रतिबंद की बात कही गई है उस पर पूर्व मंद्री और विधायकों मंग सिंगार ने कहा कि ये उनका फैसला नहीं है ये आरेसेस का फैसला है सबसे पहले तो महकाल मंदिर में शुरधालों से जो शुलक लिया जाता है वन नहीं लेना चाहिए जे वर्दन सिंग बोले कि सरकार को सबसे पहले सिक्षा के छेतर में काम करना चाहिए जो बेरोजकार युवा है उनको रोजकार दिलाने के दिशा में काम करना चाहिए अजय सिंग ने एक बार फिर बैलेट पेपर से चुनाव होने की वकालत की उन्होंने कहा कि जब सारी जंता का कहना है कि बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए तो फिर बैलेट पेपर से होना चाहिए जब उनसे पूछा गया कि क्या वा EVM पर सवाल खड़े कर रहे हैं तो उनों ने कहा कि मैं तो चुनाव जीता हूँ तो मैं कैसे कह सकता हूँ सवाल यह है कि हम किते दमदारी से एक जूठ होकर रहाई लड़ सकते हैं और जनता ने जो चुनकर हम विधायकों को भेजा है और जनता की आवाद बुलंद करने के लिए भेजा है तो हम लोग पूरी दमदारी से एक जूठ होकर विधान सवा में आवाद भाएंगे हैुएुएुएुएुएुए framaρά सुपır है यह सबसे बड़ी बास है कि हमें एक जूठ होकर नडायी लड़ना पड़ेगी किसी एक बहुति के नई बनने से इ Downtcore फ़रक नहीं पड़ेगा जित्ता कि हमारी एक जुत्ता से फ़रक पड़ेगा और हमारा पूरा तेंद्रित हम उसी पर है इसलिए हाई कमांड को हमने ये सौपा है कि वो जिसको आगे करेंगे पूरी ताकत से उसके नेतर्स में हम लोग काम करेंगे लिवात कैसे होगा जब सब ने एक सूत्र में ये बोला है कि हम लोग नहाएक कमांड पर सौपाय तो इसमें विवात कहां दिखता है जब बीजेपी अगर मुखे मंतरी चुनने में देर करती है तब तो उनसे कोई सवाल नी पूछता हमने नेता प्रतिबक्ष की बात करी तो उस पर सवाल पूछे जा रहे हैं